Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों, आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 3 October 2021 से related most important current affairs. तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। इसके अंत में आपसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे तो उनके उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, हमें आपके उत्तरों का इंतजार जरूर रहेगा, तो आप जो भी प्रश्न पूछे जाएं उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, इसके अलावा क्विज और टेस्ट भी मिल जाएंगे। आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और दूसरा व्हाट्सएप नंबर है सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। अगर आपको स्टडी से रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए तो आप इन नंबरों पर मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों, आप Studykar को खबरी ऐप पर भी फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2 October 2021 को महात्मा गांधी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो दोस्तों, 2 October 2021 को महात्मा गांधी की एक सौ बावनवीं जयंती मनाई गई है। महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? ध्यान से सुनिएगा, 2 October अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में उनका जन्म हुआ था। तो इस साल यानी 2021 में उनकी एक सौ बावनवीं जयंती मनाई गई है। दोस्तों, 15 जून 2007 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2 October को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस यानी international day of non violence के रूप में स्थापित करने की घोषणा की थी। दोस्तों, जो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है वो 2 October को महात्मा गांधी के जन्म दिवस को याद करने के लिए मनाया जाता है। दोस्तों, अगर हम बात करें राष्ट्रपिता की, यानी राष्ट्रपिता कहा जाता है महात्मा गांधी को, तो सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो ध्यान से सुनिएगा, 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता यानी the father of the nation की उपाधि दी थी। इसके बाद 28 अप्रैल 1947 को सरोजनी नायडू ने एक सम्मेलन के दौरान गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में संदर्भ किया था, यानी उन्हें संबोधित किया था। दोस्तों, गांधी के जीवन से जुड़े हुए कुछ साल डिस्कस करते हैं कि किस साल कौन सी घटना हुई थी, तो आप ध्यान से सुनिएगा। 1913 में ये दक्षिण अफ्रीका में सक्रिय हुए और वहां पर उनकी गिरफ्तारी हुई। इसके बाद दोस्तों 1915 में ये भारत लौट आते हैं और 1917 में गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की। 1920 से 1922 तक ये असहयोग आंदोलन से जुड़े। 1921 में गांधी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर विशेष अधिकार दिया गया था। 1930 में इन्होंने दांडी मार्च किया था। 1942 में सबसे महत्वपूर्ण घटना थी भारत छोड़ो आंदोलन, और इसी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्होंने करो या मरो का नारा दिया था। दोस्तों, 1947 में अंग्रेजों ने भारतीय स्वतंत्रता की घोषणा की, यानी भारत को आज़ादी मिल गई थी इस भारत छोड़ो आंदोलन के बाद। दोस्तों, महात्मा गांधी के द्वारा कुछ किताबें लिखी गई हैं, यानी कुछ पुस्तकें लिखी गई हैं, तो उनके नाम है सत्य के साथ मेरे प्रयोगों की कहानी, दूसरा है शाकाहार का नैतिक आधार, और तीसरा है शांति, महात्मा गांधी के शब्द और प्रेरणा। तो दोस्तों, ये महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई कुछ पुस्तकें हैं, तो इनको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, 2 October 2021 को लाल बहादुर शास्त्री की कौन सी जयंती मनाई गई? तो दोस्तों 2 October 2021 को लाल बहादुर शास्त्री की 118वीं जयंती मनाई गई। याद रखिएगा दोस्तों कि 2 October को दो महान पुरुषों की जयंती मनाई जाती है। उनमें से पहला नाम है महात्मा गांधी का और दूसरा नाम है लाल बहादुर शास्त्री का। तो दोस्तों अब हम लाल बहादुर शास्त्री के बारे में डिस्कस करते हैं। तो शास्त्री जी का जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश के मुगल सराय में 2 October 1904 को। और दोस्तों इनका नाम क्या था? मुंशी लाल बहादुर शास्त्री। इनकी माता का नाम था दुलारी, सॉरी राम दुलारी, और इनके पिता का नाम था मुंशी प्रसाद श्रीवास्तव। दोस्तों इसके बाद शास्त्री जी की पत्नी का नाम था ललिता देवी। शास्त्री जी एक कुशल नेता थे और वो गांधीवादी नेता थे, यानी गांधी जी के विचारों पर विश्वास करने वाले नेता थे। 16 साल की उम्र में उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और गांधी जी के असहयोग आंदोलन में शामिल हो गए। 1921 में असहयोग आंदोलन से जुड़े और 1942 तक ये भारत छोड़ो आंदोलन तक गांधी जी के साथ जुड़े रहे और उनके द्वारा चलाए गए सभी आंदोलनों में उन्होंने हिस्सा लिया और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इसके बाद दोस्तों 1964 में वो लाल भारत के प्रधानमंत्री बने और उनके शासनकाल में ही 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ, जिसके बाद उन्होंने एक नारा दिया था जवानों का महत्व बढ़ाने के लिए जय जवान और जय किसान। दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बनने से पहले रेल मंत्री थे, परिवहन और संचार मंत्री थे, वाणिज्य और उद्योग मंत्री थे, इसके अलावा गृह मंत्री भी थे और दोस्तों इन्होंने नेहरू कैबिनेट में काम किया है। दोस्तों 11 जनवरी 1966 को ताशकंद में अंतिम सांस ली थी किसने? लाल बहादुर शास्त्री ने। हुआ क्या था कि 10 जनवरी 1966 को ताशकंद में भारत और पाकिस्तान के बीच शांति समझौता हुआ था। उस समझौते के 12 घंटे बाद यानी 11 जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री की संदिग्ध हालत में मौत हो गई थी। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश ने भारत के पर्यटकों को अपने वाहन से देश में आने पर लगे प्रतिबंध को हटा लिया है? तो दोस्तों उस देश का नाम है नेपाल। कोविड 19 महामारी के कारण 22 मार्च 2020 से भारत और नेपाल बॉर्डर पर लोगों और वाहनों पर रोक लगा दी थी, यानी नेपाल और भारत के बॉर्डर पर 22 मार्च 2020 को रोक लगा दी थी, यानी कि कोई भी इधर से उधर यानी नेपाल से भारत और भारत से नेपाल नहीं जा सकता है। लेकिन नेपाल सरकार ने स्थिति को सामान्य देखते हुए पहले तो पर्यटकों के पैदल प्रवेश को अनुमति दी, अब भारतीय प्राइवेट वाहनों मोटरसाइकिलों को कोविड बचाव के प्रमाण पत्र को दिखाने के बाद पहले की तरह वाहनों की कागजी प्रक्रिया के बाद प्रवेश की अनुमति दे दी है। दोस्तों नेपाल की बात करें तो नेपाल की राजधानी काठमांडू है और यहाँ की राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। याद रखिएगा नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी। प्रधानमंत्री कौन है? शेर बहादुर देउवा। और दोस्तों नेपाल हम सभी लोग जानते हैं कि यह एशिया महाद्वीप का हिस्सा है। दोस्तों साउथ एशिया में नेपाल की जो सेना है यानी नेपाल की जो आर्मी है वो पांचवी सबसे बड़ी सेना है। और जो नेपाल की सेना में जो गोरखा रेजिमेंट होती है या जो गोरखा लोग होते हैं उनका जो इतिहास है वो बहुत ही उल्लेखनीय है, यानी गोल्डन है। दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाई कोर्ट ने किस राज्य सरकार को घर तक राशन पहुँचाने की स्कीम डोर स्टेप डिलीवरी को मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों, डोर स्टेप डिलीवरी रिलेटेड है दिल्ली सरकार से, तो हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार की डोर स्टेप डिलीवरी स्कीम को मंजूरी दे दी है। दोस्तों, दिल्ली में राशन की डोर स्टेप डिलीवरी का मा, के मामले में दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार को लोगों के घरों में राशन पहुँचाने को मंजूरी दी है, लेकिन हाईकोर्ट ने कहा है कि उचित दर की दुकानों में राशन की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। अगर आप घरों तक राशन पहुँचा रहे हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखा जाए कि जो राशन की दुकानें होंगी, यानी उचित मूल्य की जो दुकानें होंगी, वहाँ पर राशन की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। भले आप घर घर तक राशन पहुँचा रहे हैं, लेकिन जो उचित मूल्य की दुकानें होंगी जहाँ पर राशन मिल रहा है, तो दुकानों में किसी प्रकार की राशन की कमी नहीं होनी चाहिए। दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार को निर्देश दिया है कि वह सभी उचित मूल्य की दुकानों को उन कार्ड धारकों की जानकारी दे जिन्होंने घर पर ही राशन प्राप्त करने का विकल्प चुना है। दोस्तों, दिल्ली सरकार ने एक स्कीम चलाई है जिसमें यह कहा है कि लोगों को घरों तक राशन दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो जो कार्ड धारक है उनकी अनुमति ली जानी है अब कि कौन से लोग ऐसे हैं जो यह चाहते हैं कि उनके घरों तक राशन पहुंचाया जाए। दोस्तों, राशन की डोर स्टेप डिलीवरी की प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। इस योजना का एकमात्र उद्देश्य है कि लाभार्थियों के घर पर गेहूँ के बदले आटा, साफ चावल और चीनी की डिलीवरी की जाए। दोस्तों, यह जो कार्यक्रम होगा ये दिल्ली राज्य नागरिक आपूर्ति निगम की देखरेख में किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना है आपको, किस देश ने अपने पूर्वी तट से होंगसोंग एट नामक एक नई डेवलप की गई हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो दोस्तों, होंगसोंग एट नामक जो मिसाइल है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है उत्तर कोरिया ने। किस देश ने दोस्तों? उत्तर कोरिया में। उत्तर कोरिया में किम जोंग उन का तानाशाही शासन चल रहा है और दोस्तों ये काम क्या कर रहा है कि मिसाइलों का सफल परीक्षण कर रहा है, यानी मिसाइलों को दाग रहा है। अभी उसने ट्रेंसी मिसाइल का परीक्षण किया है और ट्रेंसी मिसाइल का परीक्षण करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है कौन? North Korea। दोस्तों, यह जो उसने मिसाइल लॉन्च की है ये लगातार अभी उसने तीन मिसाइलों का परीक्षण किया है और उस तीन मिसाइल के परीक्षणों में से यह तीसरा मिसाइल परीक्षण है। दोस्तों, हाइपरसोनिक मिसाइल अगली पीढ़ी की नवीनतम युद्ध तकनीकों में से एक है जिसे अमेरिका, रूस, चीन और भारत जैसी सैन्य शक्तियों द्वारा डेवलप किया जा रहा है। यानी अमेरिका, रूस, चीन और भारत जैसी जो शक्तियाँ हैं वो भी इस हाइपरसोनिक मिसाइल पर काम कर रही हैं। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लुइस हैमिल्टन कितने रेस जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर बन गए हैं? तो दोस्तों, लुइस हैमिल्टन ने 100 फार्मूला वन रेस जीती हैं और ये लुइस हैमिल्टन 100 रेस जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर बन गए हैं। दोस्तों, अब आप ध्यान से सुनिएगा, जब भी फार्मूला वन की बात होगी तो उसमें ग्रैंड प्रिक्स होगा। तो ग्रैंड प्रिक्स क्या कहलाता है उसको आप ध्यान से सुनिएगा। ग्रैंड प्रिक्स एक तरह की फार्मूला वन कार रेस है, यानी जो फार्मूला वन कार रेस होती है उसे ही हम ग्रैंड प्रिक्स के नाम से जानते हैं। दोस्तों, लुइस हैमिल्टन की बात करें तो ये मर्सिडीज के रेसर हैं और ब्रिटेन के रहने वाले हैं। लुइस हैमिल्टन रूसी ग्रैंड प्रिक्स में जीत के साथ ही 100 रेस जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर बन चुके हैं। दोस्तों, 2021 के कुछ ग्रैंड प्रिक्स विजेताओं की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कभी-कभी, तो आप ध्यान से सुनिएगा। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीता है? तो वो जीता है मैक्स वेरस्टेपन ने। किसने? मैक्स वेरस्टेपन ने। इटालियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है डैनियल रिचार्ज ने। डच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है मैक्स वेरस्टेपन ने। और ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है 2021 का लुइस हैमिल्टन ने। और बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है मैक्स और पेन ने। तो दोस्तों, ये थे कुछ ग्रैंड प्रिक्स विजेताओं के नाम। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मिशन शक्ति चरण तीन के तहत निर्भया एक पहल कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो दोस्तों, निर्भया एक पहल कार्यक्रम की शुरुआत की है उत्तर प्रदेश सरकार ने। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। तो उन्होंने लखनऊ में मिशन शक्ति चरण तीन के तहत निर्भया एक पहल कार्यक्रम की शुरुआत की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस दौरान बताया है कि पचहत्तर हजार महिलाएँ राज्य के बैंकों से जुड़ेंगी, सस्ती ब्याज दरों पर ऋण प्राप्त करेंगी और तीन महीने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत राज्य सब्सिडी का लाभ देगा। तो दोस्तों, ये है कौन सा कार्यक्रम? निर्भया एक पहल कार्यक्रम। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे, यानी निर्भया एक पहल जो कार्यक्रम है ये महिलाओं से जुड़ा हुआ कार्यक्रम है। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति कैस सईद ने नजला वेंदेत रमजाने को देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नॉमिनेट किया है? तो दोस्तों, नजला वेंदेत रमजाने जो हैं वो ट्यूनेशिया की पहली महिला राष्ट्र प्रधानमंत्री बनी है। दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा आप इसके बारे में, ट्यूनेशिया के राष्ट्रपति हैं कैस सईद, तो उन्होंने इंजीनियरिंग स्कूल की प्रोफेसर नजला वेंदूत रमजाने को देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में नॉमिनेट किया है। क्योंकि जो 25 जुलाई है उस, उस दिन यानी 25 जुलाई 2021 को ट्यूनेशिया की जो संसद थी उसको भंग कर दिया था, उसके बाद से प्रधानमंत्री का पद खाली था। तो अब ट्यूनेशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है, ध्यान से सुन लीजिएगा, नजला बेंदेत रमजाने। दोस्तों, ट्यूनेशिया की बात करें तो इसकी जो राजधानी है वो है ट्यूनिस, और ट्यूनीसिया टूनीसिया उत्तरी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। तो याद रखिएगा दोस्तों, जो ट्यूनीसिया है ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है।
ध्यान से सुनिएगा, यह भूमध्य सागर के किनारे पर स्थित है और इसके पूर्व में लीबिया और पश्चिम में अल्जीरिया देश है। दोस्तों, जो ट्यूनीसिया है इसका 45% जमीन सहारा रेगिस्तान में है, जबकि बाकी जमीन जो है वो खेती के लिए यूज की जाती है। तो याद रखिएगा, ट्यूनीसिया में सहारा मरुस्थल भी स्थित है। अब हम दोस्तों, अब हम रिवीजन वाले क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, यानी रिवीजन करेंगे Current Affairs का, जो कि फरवरी से रिलेटेड Current Affairs होगा, तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड डे किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों, वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है 2 फरवरी को। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन को लॉन्च किया है? तो पंजाब के मुख्यमंत्री उस समय के कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इस योजना को लॉन्च किया था। अब ध्यान से सुनिएगा, पंजाब के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? चरणजीत सिंह चन्नी है और कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। अगला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, भारतीय मूल की किसको अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है? यानी भारतीय मूल की वो कौन सी महिला है जिन्हें अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा का कार्यवाहक प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है भव्या लाल। विश्व विश्व कुष्ठ रोग दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व कुष्ठ रोग दिवस मनाया जाता है जनवरी के अंतिम रविवार को। अगला क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो हैं आर एस शर्मा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो उनका नाम है अशोक ढिंडा। दोस्तों अशोक ढिंडा पश्चिम बंगाल से रिलेटेड खिलाड़ी थे। दोस्तों ये थे कुछ फरवरी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट Current Affairs. अब हम अगले दिन भी फरवरी से रिलेटेड ही Current Affairs को डिस्कस करेंगे, तो आप इसके नोट्स जरूर बनाइएगा। दोस्तों अब हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? दूसरा क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री का जन्म उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर हुआ था? तीसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में नेपाल की राष्ट्रपति कौन है? चौथा क्वेश्चन है, डोर स्टेप डिलीवरी स्कीम किस राज्य से संबंधित है? पांचवा क्वेश्चन है, ट्यूनेशिया की राजधानी क्या है? तो दोस्तों आप इन प्रश्नों के जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अब हम उन लोगों के नाम डिस्कस कर लेते हैं जो कि क्लास में लगातार बने रहते हैं और बहुत ही सटीक आंसर देते हैं। तो दोस्तों उनके नाम है विष्णु सोलंकी, प्रीति मंडल, संध्या यदुवंशी, प्रवीर भाट, जितेंद्र शाह और प्रवीण पंडोरे। तो दोस्तों ये कुछ नाम हैं जो कि क्लास में लगातार रहते हैं और बहुत ही सटीक आंसर देते हैं। आप भी आंसर दीजिएगा इन प्रश्नों के, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।
दोस्तों, आप खबरी ऐप पर Studykar को फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर के साथ आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। आप उसको परचेज करके आपके एग्जाम के लिए तैयारी कर सकते हैं। आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप राजा गुप्ता के माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।